तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप? दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूँ गूगल की तरफ से एक नया अपडेट आया है। गूगल ने अपना एक नया फीचर को लॉन्च किया गया है जिसका नाम है nearby share. Nearby जो शेयर है ये पहले से ऑप्शन किसी डिवाइस पे आ गया था, बट अब ये प्ले स्टोर में इस ऑप्शन को इनेबल कर दिया गया है। दोस्तों ये nearby share ऑप्शन होता क्या है और आपको क्या फ़ायदा होने वाला है और कैसे आप इस ऑप्शन को यूज़ करने वाले हैं, तो दोस्तों इस वीडियो में, आज की वीडियो में आपको ये बताने वाला हूँ। दोस्तों nearby share ऑप्शन जो ये है ये एक शेयरिंग के लिए होता है। जैसे आपने देखा होगा पहले शेयर रेट और जेंडर जो इस काम का काम करते थे शेयर करने के लिए डेटा, nearby share भी सेम वही फीचर है। ये भी आप गूगल के प्ले स्टोर पे आपको मिल जाएगा। आप विदाउट इंटरनेट डेटा को शेयर कर सकते हैं विथ nearby share के ऑप्शन के। बहुत ही कमाल का फीचर है, बहुत ईजीली आप उसको यूज़ कर पाएंगे। तो आज की वीडियो में बताने वाला हूँ कैसे आप उसको यूज़ कर पाएंगे और कहाँ ये ऑप्शन आपको मिलने वाला है। दोस्तों वीडियो को स्किप मत करिएगा, वीडियो को पूरा देखिएगा तो ये आप समझ पाएंगे। तो चलते हैं दोस्तों आगे। मेरा नाम Sunny और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। तो दोस्तों इसके लिए आपको जाना है अपने मोबाइल के प्ले स्टोर में। प्ले स्टोर में जाएंगे, यहाँ पर जाने के बाद आपको यहाँ जाना है थ्री हॉरिजॉन्टल लाइन में। आप यहाँ पर चाहें तो अपने नेट को बंद भी कर दिए तो भी आप इसको यूज़ कर पाएंगे इस फीचर को। आपको यहाँ पर जाना है माय ऐप्स एंड गेम्स वाले ऑप्शन पे। यहाँ जाने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर आपको एक नया ऑप्शन मिल रहा है जो कि शेयर नाम से, जो पहले नहीं आता था। आप उसमें जाएंगे तो अब आपको यहाँ पर ये देखने को मिल जाएगा share apps with nearby share. Now you can send and receive app with anyone nearby using Google Play, no inter connection require, no internet connection require. मतलब आप देख रहे हैं यहाँ पर आपको शेयर का ऑप्शन मिल रहा है ऐप शेयर करने के लिए। और पहले अगर आपको नहीं पता nearby share का ऑप्शन कहाँ आता था तो आप नीचे की तरफ नोटिफिकेशन को करेंगे तो आपको दिख जाएगा। यहाँ पर आप देख रहे हो मिल रहा होगा nearby share का ऑप्शन। आपको सिंपली करना क्या है, यहाँ पर जाना है। यहाँ जाने के बाद आपको यहाँ सेंड पे क्लिक कर देना है। सेंड पे क्लिक करने के बाद आपको पर्टिकुलर उस ऐप को सिलेक्ट करना है जिस ऐप को आपने करना है, जिस ऐप को आपने शेयर करना है। तो like मैं यहाँ पर कर लेता हूँ भीम यू पी आई को। यहाँ जाने के बाद मैंने करा है इस पर। यहाँ देखेंगे आप सिलेक्ट रिसीवर का ऑप्शन यहाँ पर दिख रहा है। तो मैं अब सिलेक्ट रिसीवर वाला ऑप्शन भी आपको आगे चला के विद वीडियो प्रूफ दिखाऊंगा कैसे आप इसको कर पाते हैं। तो चलते हैं दोस्तों आगे। क्या है, एक मोबाइल से आपको कर देना है यहाँ पर सेंड पे क्लिक और दूसरे मोबाइल पे आपको कर देना है रिसीव पे क्लिक। आप देखेंगे आपको ऐसा ऑप्शन दिख रहा होगा। यहाँ पर आपको सेंड और रिसीव दोनों पे ऐसे क्लिक कर देना है ऑप्शन को, और थोड़ी देर बाद आप देखेंगे वहाँ पर आपके आपके डिवाइस का नेम आपको वहाँ पर दिख जाएगा, जो कि वहाँ पर आ जाएगा। आप देखेंगे यहाँ पर आ चुका है। बस सिंपली मुझे यहाँ पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद बाय डिफ़ॉल्ट your device का नेम ये ऑटोमेटिकली ने ऐसा ले लिया। आपको एक कोड दिखाई देगा। आपको देख रहे हैं ये दोनों को मोबाइल पे एक सेम कोड आ रहा है। आपको यहाँ पर रिसीव पे इसको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप रिसीव पे क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे वो रिसीविंग होने लगी है ऐप, और वहाँ पर आप देख रहे हैं इतनी स्पीड के साथ ये रिसीव हो गई। अगर आप चाहें तो और करना चाहें तो यहाँ पर आप सेंड ऐप इस मोबाइल से भी कर सकते हैं जिस पर आपने रिसीव करा है, और दूसरे से भी आप चाहें तो वहाँ से भी कर सकते हैं। सेंड मोर ऐप का ऑप्शन आपको यहाँ पर दिख रहा होगा, जो कि बहुत अच्छा फीचर है।
मुझे लगा कि आपको ये पता होना चाहिए। अगर आपको इस ऐप से रिलेटेड या नियर बाय शेयर्स को आपको नहीं पता कि nearby share कैसे यूज़ करते हैं दोस्तों, तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं, तो उसके लिए भी एक मैं डेडिकेटेड वीडियो ज़रूर बनाऊंगा। तो थैंक यू। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ like ज़रूर करें। अगर आपको लगता है कि मेरी वीडियो में कुछ कमी है तो आप मुझे डिसलाइक भी कर सकते हैं, जिससे मुझे पता लगे कि मेरी वीडियो में कुछ कमी है तो इसको मैं आगे जाके सुधारूँ और आगे अपना बहुत आगे जाके और अच्छी बेहतर वीडियो बना सकूँ। और दोस्तों अगर आपने अभी तक मेरे चैनल Subscribe नहीं किया है तो Subscribe करना ना भूलें, जिसका लिंक आपको यहाँ पर दिख भी रहा होगा Subscribe बटन का, और आपको लिंक डिस्क्रिप्शन पे भी मिल जाएगा, तो वहाँ जाके भी Subscribe कर सकते हैं। और मुझे आप इंस्टाग्राम और फेसबुक पे भी फॉलो ज़रूर करें, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा। तो थैंक यू दोस्तों।